मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. पूरे देश में बवाल मचा हुआ है, हर जगह से यही खबरें सामने आ रही हैं। NRC और CAB bill के खिलाफ लोग सड़कों पर उतर रहे हैं। CitizenshipAmendmentBill यानी नागरिकता संशोधन बिल सोमवार को लोकसभा में पास होने के बाद बुधवार को rajya sabha में गृहमंत्री amit shah ने पेश किया। आपको बता दें कि इस बिल को लेकर सड़क से सांसद तक विरोध हो रहा है। लोकसभा में पास होने के बाद नागरिक संशोधन बिल rajya sabha में भी पारित हुआ। बिल के पक्ष में 125 वोट पड़े, जबकि 105 वोट इसके खिलाफ थे। वोटिंग के दौरान rajya sabha से शिवसेना ने वॉकआउट किया। पूरे देश में बिल को लेकर बवाल मचा हुआ है। सोनिया गांधी ने भी इसे भारत के संवैधानिक इतिहास का काला दिन बताया है। वहीं ncp इस बिल पर जोरदार विरोध कर रही है, सरकार की तानाशाही बता रही है। आमदार जितेंद्र आव्हाड ने सरकार के इस नागरिक संशोधन बिल पर हिटलर की याद दिलाते हुए कहा कि हिटलर ने भी यही कहा था कि यहूदी सुरक्षित है, मगर इतिहास देख लो क्या हुआ था। thane में पार्टी कार्यालय के सामने NRC और CAB bill के खिलाफ विरोध हुआ, सरकार के खिलाफ नारेबाजी हुई और हिटलर की फोटो और बिल की कॉपी भी जला दी गई। जितेंद्र आव्हाड ने कहा कि इस देश में इस बिल के जरिए विभाजित करने की कोशिश की जा रही है।
आज जिन्ना हंसे होंगे और अबुल कलाम आज़ाद रोए होंगे। वो दिन था 1947 का, जब जिन्ना ने यहाँ के मुसलमानों को पाकिस्तान की दावत दी और अबुल कलाम आज़ाद ने कहा कि इस देश में रहेंगे क्योंकि हमारा इस्लाम जिस देश में हम रहते हैं उससे ईमान से पेश आने को कहता है। लेकिन आज जो कुछ हुआ वो इस देश में धार्मिक बंटवारा करने की भाजपा ने नींव रख दी। ये विचारधारा उनकी आज की नहीं है, ये विचारधारा उनके गुरु गोलवलकर जी ने अपनी किताब में 1930 के बाद ही लिखी थी। वो आज प्रत्यक्ष रूप में उन्होंने कानून तहत इस देश में लाया है। जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में हिंदुओं की लोकसंख्या कम हुई, तो आप क्या जताना चाहते हो? आप डराना चाहते हो क्या? इस देश की पहचान पूरे विश्व में उसकी विविधता के लिए है। ये भूमि बुद्ध की है, ये भूमि गांधी की है, जो अहिंसा को मानती है और प्यार से दुनिया जीतने की आदत रखती है। नफरत से हम जी नहीं सकते। सिर्फ वोट और सिर्फ सियासत के लिए अगर इस देश में कानून का इस्तेमाल होगा तो ये देश देश कैसा रहेगा?
कुछ दिनों के लिए सब अच्छा लगता है। हिटलर ने ऐसा ही कानून 1935 में लाया था और कहा था कि मेरे राज्य में सब जू यानी भाषा में यहूदी सुरक्षित है। दुनिया ने भरोसा किया। इतिहास में क्या हुआ? मुझे लगता है कि आज का दिन इस देश को अंधेरे की ओर लेके जाने वाला दिन है। लड़ना होगा, उतरना होगा और सबको मिलके भारत का संविधान और संविधान की भूमिका जो धर्मनिरपेक्षता पे आधारित है, उस भूमिका को लेके एक नई जंग शुरू करनी होगी इस देश को बचाने के लिए।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।